जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। प्रेत दोष और पितृ दोष के बारे में हम आपको बहुत गहराई से पहले भी कई बार समझा चुके हैं। आज फिर चूँकि पितृपक्ष चल रहे हैं, बहुत से घरों में भागवत जी होती है, कहीं पे तर्पण होता है, कहीं पे पिंडदान करते हैं, कहीं पे गाय को भोजन कराया जाता है, कहीं पे ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, कुत्तों को भोजन कराते हैं, कौवों के लिए रोटी डाली जाती है, मछलियों को दाना चुकाते हैं। ये सब पितृपक्ष में किया जाता है। तो जब सूर्य जब राहु की युति में हो तो ग्रहण योग बनता है। सूर्य ग्रहण अतः पिता या आत्मा का ग्रहण हुआ ऐसा माना जाता है। यानी पितृ श्राप या श्रापित आत्मा कहलाती है। सब लोग अपनी अपनी पत्रिका उठा करके चेक कर लो, अपनी, अपने पति की, अपनी पत्नी की और अपने बच्चों की। बहुत ही गुण रहस्यमय ज्ञान है ये हम आपको देने जा रहे हैं कि जब सूर्य और राहु एक साथ कहीं पर बैठा हो तो सूर्य ग्रहण योग बनता है। यानी कि पिता के ऊपर ग्रहण लगा हुआ है या आत्मा के ऊपर ग्रहण लगा हुआ है, यानी कि पितरों का श्राप है या श्रापित आत्मा है। यानी ऐसे मनुष्य को जीवन में संघर्ष करना पड़ता है। जब पिताजी ही श्राप दे दे और पिछले जन्म के कर्म के अनुसार श्रापित आत्मा हो तो उसे तो कष्ट होगा ही होगा। तो ऐसे मनुष्य को अपने पितरों की शांति के लिए नियमित रूप से भागवत जी कराते रहना चाहिए। श्रीमद् भागवत कथा महापुराण पितरों की शांति के लिए कराना चाहिए मूल पाठ, और रोजाना तर्पण करना चाहिए, पिंडदान करना चाहिए, नदी के किनारे जाकर के करना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा होता है, या किसी तीर्थ स्थान पे जाकर के करना चाहिए तो और अच्छा होता है। तो ऐसे मनुष्य जिसकी जन्म पत्रिका में सूर्य राहु एक साथ बैठा हो या सूर्य केतु और राहु की दृष्टि हो तो ग्रहण योग बनता है पिता के ऊपर या पिता की आत्मा, यानी कि श्राप, पितृ का श्राप कहलाता है।
और ऐसी आत्मा श्रापित आत्मा होती है, उसको सरकारी सर्विस मिलने में बड़ी कठिनाई होती है, सरकार से झगड़ा होता है, वो ठेकेदारी का काम भी करता है तो उसमें भी झगड़ा होता है, पैसे उसके रुक जाते हैं, सरकारी अधिकारियों से नहीं बनती है। तो ऐसे मनुष्य को अमावस्या का व्रत उपवास रख करके हर अमावस्या के दिन तर्पण करना चाहिए, गाय का भोजन कराना चाहिए, है ना। पितरों की शांति के लिए जो भी कार्य हो वो सब कार्य करें, यानी पीपल के वृक्ष को लगाना चाहिए, पीपल के वृक्ष की परिक्रमा करना चाहिए, पीपल के नीचे दीपक लगाना चाहिए, पीपल के नीचे कसार या पंजेरी छोड़ना चाहिए, पीपल की परिक्रमा करना चाहिए। तो ये पीपल यानी कि पितृ कहलाता है, पीपल को काटना नहीं चाहिए। और चंद्र केतु की युक्ति यदि होती है या अमावस्या के दिन उत्पन्न होता है कोई बालक, ये भी देख लो अपनी अपनी पत्रिका उठा करके, मतलब आज आपको इस पितृ पक्ष में सॉल्यूशन मिल रहा है आपके दोषों का, आपके कष्टों का। मनुष्य इसीलिए बस परेशान, फोन पे फोन किए जाता है, मैं ये परेशान हूँ, मेरा ये हो रहा है, मेरा वो हो रहा है। अरे भैया, परेशानी आपने बता दी तो परेशानी उत्पन्न क्यों हुई? पिछले जन्म के ऐसे कौन से अपन कर्मों की खेती जो करके आए हो पिछले जन्म में, उसी का तो फल इस जन्म में भोग रहे हो। तो पिछले जन्म में यदि अपन माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, मामा मामी इनको कष्ट दे करके आए हो तो पितृदोष तो बनता है। और चंद्र केतु की युक्ति हो या अमावस्या के दिन पैदा हुए हो, या फिर पत्रिका में चंद्र ग्रहण दोष हो, यानी कि चंद्रमा राहु एक साथ बैठा हुआ हो, तो भी उसे भी पितृदोष कहा जाता है। और ऐसे मनुष्य से विवाह नहीं करना चाहिए, अन्यथा उस स्त्री का, यदि स्त्री ने किसी पुरुष से विवाह कर लिया तो स्त्री का जीवन भी बर्बाद हो जाता है। और यदि ऐसी स्त्री है जिसके भाग्य में सूर्य राहु या चंद्र राहु बैठा हुआ है, या फिर सूर्य केतु बैठा हुआ है, चंद्र केतु बैठा हुआ है, या सूर्य चंद्र केतु एक साथ बैठा हुआ हो, तो ऐसे स्त्री पुरुष से तो विवाह करना ही नहीं चाहिए, नहीं तो जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, नरक हो जाती है। यह भी एक प्रकार का पितृदोष कहलाता है, क्योंकि चंद्रमा जो है हमारी इस भौतिक देह का कारण होती है, और भौतिक देह यानी शरीर, शरीर को कष्ट होता है यदि चंद्रमा को कष्ट होता है तो।
तो अपने अपनी परिवार के सदस्यों की पत्रिका उठा करके चेक करो, और यदि कष्ट है या फिर ऐसे योग बने हुए हैं, पितृदोष सूर्य की वजह से, चंद्रमा की वजह से, राहु की वजह से, तो उसका उपाय हर महीने करना चालू करो अभी से। तो आपकी थोड़े समय के बाद जिंदगी स्ट्रीमलाइन हो जाएगी, यानी सीधी साधी जिंदगी हो जाएगी। अन्यथा जीवन में ऊंच नीच चलती रहेगी, जीवन आपको नरक जैसा महसूस होगा कि क्या जीवन है, कोई सुख नहीं भोगा आपने जीवन में, ऐसा यही बोलते रहोगे आप। और जब हर बार जब भी आप पितरों को दोष दोगे तो पितर आपको चांटा मारेंगे और ज्यादा मारेंगे। अपनी पत्रिका चेक करना सीख लो। और यदि आपके परिवार में यदि आप नहीं चाहते हो कि आपके लड़का लड़की पत्नी पति जीवन में उसको कष्ट आए, क्योंकि हर माँ बाप चाहता है कि मेरे बेटे बेटी को कोई कष्ट नहीं आना चाहिए, पर फिर भी उसके कर्मों के अनुसार उसे कष्ट मिलता है, तो अभी से आप पितरों के निमित्त जो भी कर्म कांड होता है वह करना चालू कर दें। पितरों की शांति के लिए जो हो सके वह सब कार्य करना चाहिए। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। यदि आप पत्रिका चेक करवाना चाहते हो तो seven nine eight seven two three seven double eight five पर संपर्क कर सकते हैं। जय माता दी। यदि पितृदोष की शांति कराना चाहते हो तो भी इन्हीं नंबर पर व्हाट्सएप के माध्यम से संदेश दे करके अपने पितरों की मुक्ति भी करा सकते हो, शांति भी करा सकते हो।